बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं सूरज राज और आज के वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र B.Com 3rd year में है उनके लिए हम एडिटिंग का पेपर लेके आए हैं और इसको हम अंकेक्षण बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। अब इसका जो पेपर है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आप लगभग ये 10 से 12 क्वेश्चन याद करके 70% प्लस ला सकते हैं, मतलब कि आपको लगभग 80% यहीं से देखने को मिलेगा। और मैं 3 से 4 महीने पहले एक वीडियो पब्लिश की थी जिसमें आपको 17 से 18 क्वेश्चन दिए थे और उन सभी क्वेश्चनों को पढ़ लेते हैं तो 85% प्लस, मतलब 90 95 ऐसे परसेंट आपको देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, उस वीडियो को एक बार जरूर देख लेना। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है प्लेलिस्ट का, आप प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। या फिर आपको यहाँ कोई दिक्कत हो रही है देखने में तो आप सिंपल तरीके से सर्च करिए paperhacker dot in website पर जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल पर सर्च करना Paper Hacker डॉट इन। आप जैसे सर्च करेंगे तो वहां आपको B.Com 3rd year का एक बटन मिलेगा, उस पर आप टच करेंगे और आप बीकॉम की सारी वीडियो को वहां देख पाएंगे, प्लेलिस्ट की वीडियो को देख पाएंगे, सब कुछ वहां हमने मेंशन किया है, ठीक है, सिर्फ आपके लिए। अब देखिए हमको कौन-कौन से क्वेश्चन याद करके जाना है, अब हम वो देखने वाले हैं एडिटिंग के पेपर में 2022 में आने वाले क्वेश्चन कौन-कौन से हैं, ध्यान से देख लेना। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, अंकेक्षण के प्रकार के संपेक्ष में आपको वर्णन करना है, वो भी संक्षेप में आपको बताना है। और चालू, अब इसके देखिए प्रकार के बारे में, अब प्रकार की जब बात की जा रही है अंकेक्षण की तो यहां बोला गया है चालू अंकेक्षण, सम, कह सकते हैं सामायिक अंकेक्षण का अर्थ क्या है। तो इन जब प्रकार की जब बात की गई तो दोनों प्रकार के जो होते हैं अंकेक्षण, इन दोनों के बारे में अच्छी तरीके से आप पढ़ लेना है। अंकेक्षण की परिभाषा यहां से पूछ ली हमसे, एक परिभाषा आपको याद कर लेना है। अंकेक्षण कार्यक्रम क्या होता है, किस प्रकार तैयार किया जाता है, उद्देश्य सहित गुणदोषों के बारे में बताइए, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये आपका लॉन्ग में बनेगा क्वेश्चन, आपको शॉर्ट और लॉन्ग में कभी कंफ्यूज नहीं होना है। आपके बुक नोट्स गैस पेपर में यदि शॉर्ट में है तो शॉर्ट में पढ़ लीजिए, यही क्वेश्चन लॉन्ग में दे रखा है तो लॉन्ग में पढ़ लीजिए। आप हमारे नोट्स को डाउनलोड करने चाहते हैं तो आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। इन्हीं क्वेश्चनों के आंसर हमने प्रोवाइड कराए हैं अपने गैस पेपर, अपने जो हमारा खुद का एक क्वेश्चन बैंक है उसमें, तो आप उसको लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। यह बोला गया है आंतरिक निरीक्षण क्या है, आंतरिक निरीक्षण क्या है, ये आंतरिक अंक कह सकते हैं, आंतरिक अंकेक्षण से किस प्रकार भिन्न है, लाभ हानि उद्देश्यों का वर्णन करो, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। तो यह बोला गया है कि आंतरिक निरीक्षण जो क्या है और आंतरिक निरीक्षण के बारे में क्या है, ये हमसे परिभाषा पूछी गई है। और ये आंतरिक अंकेक्षण किस प्रकार भिन्न है, तो ये आंतरिक अंकेक्षण से किस प्रकार से भिन्न होता है आंतरिक निरीक्षण, ठीक है। इन दोनों में आपको क्या बता देना है, भिन्नता देख लेनी है, इन दोनों में आपको भिन्नता देखनी है, इसमें आंतरिक अंकेक्षण में और आंतरिक निरीक्षण में, ठीक है, इन दोनों में आपको अंतर देख लेना है, ठीक है, भिन्नता बस। कुल मूल्यांकन क्या होता है, ठीक है, मूल्यांकन मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रमाणन कैसे, उनके उदाहरण, उनके महत्व के बारे में देख लेना है।
अब कुछ यहाँ टिप्पणी आपको देखने को मिलती है, जैसे कि आपसे पूछेगा, ये चार टिप्पणी पूछेगा एक साथ में, तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनेगा। जैसे कि आपसे पूछेगा अंकेक्षण की नियुक्ति, अंकेक्षण के परिश्रम क्या क्या होते हैं, काम कैसे होते हैं, कंपनी अंकेक्षक का योग योग्यता क्या होती है, गुण क्या होते हैं, अंकेक्षक के आ, को पद से हटाना और निष्पादन करना किस तरीके से होता है, या अंकेक्षण का अधिकार क्या होता है, ये चारों जब एक साथ पूछता है तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनता है और सौ परसेंट बनेगा आपके पेपर में। छप रहा है, इस क्वेश्चन को याद कर लेना, ठीक है। चलो नीचे हम जाते हैं, नीचे क्वेश्चन पर आप टिक लगाइए। जो एक राष्ट्रीयकृत बैंक होती है उनका अंकेक्षण करते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर साल बना है, बनेगा, पूछ लो, इस क्वेश्चन को पक्का याद करके जाना है, ठीक है। और अनुसंधान यहाँ कह रहा है अनुसंधान, जो अनुसंधान होते हैं उनकी परिभाषा, अनुसंधान किसे कहते हैं, उनके उद्देश्यों के बारे में याद करना है। अंकेक्षण के कार्यपत्र के बारे में क्या होता है, कार्यपत्र क्या होता है, ठीक है। और यह है पुस्तपालन तथा लेखा कर्म में अंतर, ये आपको देखना है, ठीक है। जो पुस्तक कह सकते हैं, कह सकते हैं जो पुस्तपालन होता है और लेखाकर्म होता है, उनमें दोनों में अंतर आपको देखना है। लागत अंकेक्षण क्या होता है, उनकी विशेषता के बारे में आपको देख लेना है, ठीक है। इन दोनों को अच्छी तरीके से याद कर लेना है। चलो आपको नीचे त्रुटि कपट विभेद के में अंतर, देखो त्रुटि किसे कहते हैं, कपट किसे कहते हैं, दोनों में आपको याद कर लेना है। अंकेक्षण की नोटबुक क्या होती है उसके बारे में आपको याद करना है, ठीक है। आपसे ये क्वेश्चन सौ परसेंट बनेगा कि अंकेक्षक एक एक रखवाली करने वाला कुत्ता है, सरकारी कुत्ता नहीं है, ये कथन किसका है, ये कैसा है, व्याख्या करिए, ये क्वेश्चन सौ परसेंट बनता है, इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक लागत अंकेक्षण जो होता है वो अब मैंने प्रकार बता रखे हैं, तो जब प्रकार पढ़ोगे तो वही काम हो जाएगा। सत्यापन प्रत्यापन में अंतर छोड़ दीजिए, अंकेक्षण अनुसंधान में छोड़ दीजिए। जब आप ऊपर अंकेक्षण के बारे में अनुसंधान के बारे में पढ़ चुके हैं तो यहाँ कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। पूंजी लाभ देख लेना, ठीक है, बाकी सबको छोड़ो, बात खत्म, बात खत्म करो इसको, ठीक है। ये जीवन बीमा अंकेक्षण से आप किन किन बातों को ध्यान रखेंगे, तो आपको राष्ट्रीयकृत बैंकों का सबसे ज्यादा आता है, उसको पढ़ के चले जाना। बाकी का जीवन बीमा की कंपनी की बात करें तो एक बार पढ़ लेना, और बाकी इसको जब भी पेपर में आ जाए तो बना बना कर देना, जो आपको अच्छा लगे वैसा कर सकते हो। बाकी इन क्वेश्चनों को याद करके जरूर जाइए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।